कि कोश्चिन नमबर एटेन में क्या है रेंज आफ दो फॉर्सन एफ इस इपल टू एकस माइनस टू अपाउन एकस माइस स्क्वार माइनस 4x प्लस 3 इस इसको कैसे बनाईएगे लिखते हैं ठीकिए तो सबसे पहले इसको क्या मानेंगे फंसन को फंसन को हम लोग वाई मानेंगे अब इसमें क्रॉस मुल्टिप्लाई करेंगी लाज्ट कोस्टिन की तरह x minus 2 is equal to x square y minus 4xy plus 3y, right side में जाके क्वार टीक नाएंगे x square y minus x common, so 4y plus 1 plus 3y plus 2 equal to 0, okay? अब यहां पर देखिए एक्स बिलॉंग्स टू क्या है और माइनस पर्टिकुलर सलूशन वन कॉमा थी है तब यह मतलब आवव क्या हम क्या हुब टू क्या हुआ मीशी इअ पर्टिकुलर सलूशन पर्टिकां एक्सिए क्या हुआ वा हुआ 15y square plus 8y plus 1 minus 12y square minus 8y greater than equal to 0. 8y and 8y cancel हो गया. तो 16y square में 12y square जाएगा 4y square minus 1 greater than equal to 0. इसका factorization 2y plus 1 into 2y minus 1 greater than equal to 0. अब जब हम sign scheme चलाएगे तो minus half और plus half minus half और plus half के भीच में यह बनेगा. ठीके? तो देखते हैं sign scheme कैसा दिखाएगा? यहाँ plus minus plus होगा. ठीके? equal to 0 के कारण यहाँ पर darking होगा और यहाँ पर भी darking होगा. greater than 0 का मतलब यह आपका इस तरह से plus select होगा. ठीके? तो अब हमारे पास क्या है? यह क्यों सिफ्वे हैं कि y belongs to minus infinity से r minus infinity से minus half union half से infinity. ठीके? sorry, यहाँ पर फ्रा सा mistake होगया है. ठीके? यहाँ पर कहाँ पर mistake पर देखिए हैं? यह सारे गलत होगा. यह आपको minus नहीं रहेगा. यह mistake होगया, इसको हटा दिया जाए. देखिए, यहाँ पर आपका क्या था है? यहाँ पर आपका solar y square minus 12 y square 4 y square यह plus रहे हैं. इसका मतलब यह confirm positive है, तो हम कर सकते हैं, y belongs to all the numbers. अपका यह लो कर सकते हैं, विके? कि अदी देखिए, कि अदी देखिए, कि आपका यह द रहे हैं, झाल झाल झाल